दोस्तों, लोहे की एक कील पानी में डूब जाती है, लेकिन स्टील का एक जहाज़ पानी में नहीं डूब पाता। ऐसा क्यों? कोई भी चीज़ पानी में इसलिए तैर पाती है क्योंकि पानी उस पर एक फोर्स लगाता है, जिसको बॉयंट फोर्स कहते हैं। ये फोर्स ऑब्जेक्ट की डेंसिटी पर डिपेंड करता है। अगर किसी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी पानी से ज़्यादा हो जाए, तब वो पानी में डूब जाती है, जैसे कि हमारी लोहे की कील। लेकिन अगर किसी चीज़ की डेंसिटी पानी से ज़्यादा नहीं होती, तब वो पानी पे तैरने लगती है। अब हमारे शिप्स को हम इस तरीके से डिज़ाइन करते हैं कि उनका बहुत बड़ा पार्ट खाली रहता है और उस खाली जगह में हवा भर जाती है और शिप्स की डेंसिटी जिस वजह से कम हो जाती है और शिप्स पानी में तैरने लगते हैं। साइंस से रिलेटेड ऐसे और वीडियोस देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।